नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawana times और मैं हूं आपके साथ पारिजात। ये है महाभारत की बात। महाभारत में कई घटनाएं, उनके आपसी संबंध और ज्ञान विज्ञान के रहस्य छिपे हुए हैं। महाभारत का हर पात्र जीवंत है, चाहे वह कौरव, पांडव, कर्ण अथवा कृष्ण हो या शल्य, शिखंडी या कृपाचार्य, द्रोणाचार्य हो। महाभारत सिर्फ योद्धाओं की गाथाओं तक सीमित नहीं है। महाभारत से जुड़े श्राप, वचन और आशीर्वाद में अनेकों रहस्य छिपे हुए हैं। दरअसल महाभारत की कहानी युद्ध के बाद समाप्त नहीं होती है। असल में महाभारत की कहानी तो युद्ध के बाद ही प्रारंभ होती है, जो आज तक चल रही है। माना जाता है कि वर्तमान युग महाभारत की ही then है। आज भी महाभारत से जुड़ी घटनाओं से जुड़े कुछ ऐतिहासिक स्थल और उन घटनाओं के साक्ष्य मौजूद हैं। कुरुक्षेत्र की सबसे पहले बात करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि महाभारत का युद्ध तो कुरुक्षेत्र में हुआ था। कुरुक्षेत्र हरियाणा में स्थित है। कुरुक्षेत्र में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की ओर से हुई खुदाई में महाभारत काल के कई अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिनमें उस समय के बाण और भाले खास हैं। कुरुक्षेत्र की धरती पर कई महान योद्धा वीरगति को प्राप्त हुए थे। कुरुक्षेत्र की एक ऐसा स्थान है कुरुक्षेत्र जहां पर भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था। कुरुक्षेत्र में वे प्राचीन कुआं को भी हम आज देख सकते हैं जहां अभिमन्यु को धोखे से मारा गया था। अब बात करते हैं वारणावत की। वारणावत मेरठ से 35 किलोमीटर दूर और सरधना से 17 किलोमीटर दूर है, बागपत जिले में स्थित है और इसकी तहसील का नाम है वारणावत। यहाँ महाभारत कालीन लाक्षागृह चिन्हित है। इनके अवशेष आज भी एक टीले के रूप में मौजूद हैं। लाक्षागृह याद है ना आपको? मामा शकुनी की नीति के तहत दुर्योधन ने पांडवों के रुकने के लिए एक ऐसा महल बनवाया था जो लाख से बना था, जिसे बाद में लाक्षागृह कहा गया। इसी लाक्षागृह में दुर्योधन ने पांडवों को मारने की साजिश रची थी। इस महल में रात में चुपचाप आग लगा दी गई थी ताकि सोते हुए पांडवों की इस महल में जलकर मृत्यु हो जाए। लेकिन पांडवों को जैसे इस साजिश का पता पहले ही चल गया था, वो रात को पहले पिछली रात को एक गुप्त सुरंग से निकलकर यहाँ से भाग गए थे। ये सुरंग आज भी है जो गाजियाबाद के हिंडन नदी के किनारे पर खुलती है। लाक्षागृह से निकलते हुए भटकते हुए पांडव मौजूदा नागालैंड पहुंच गए, जहां राक्षसी हिडिंबा के साथ भीम का विवाह हुआ और उसके बाद उनका महाप्रतापी पुत्र घटोत्कच का जन्म हुआ, जो भीम के समान ही बलशाली था। गंधमादन पर्वत। गंधमादन पर्वत वही है जहां महाबलशाली भीम नहीं उठा पाए थे हनुमान जी की पूंछ।
सभी को ये घटना मालूम ही होगी कि भीम हनुमान जी की पूंछ नहीं उठा पाए थे। कुछ विद्वान मानते हैं कि ये घटना गंधमादन पर्वत पर घटी थी। आज ये तिब्बत के इलाके में है गंधमादन पर्वत। इस इलाके में तीन रास्तों से आप जा सकते हैं। पहला नेपाल के रास्ते मानसरोवर से आगे, और दूसरा भूटान की पहाड़ियों से चलकर, तीसरा अरुणाचल के रास्ते से चीन के माध्यम से जा सकते हैं, आप पहुंच सकते हैं। खाटू श्याम अगला महत्वपूर्ण दृष्टांत है खाटू श्याम का। भीम के पोते और घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक के बारे में आप सभी जानते हैं कि वो केवल तीन बाण लेकर ही युद्ध क्षेत्र में लड़ने के लिए उतर गए थे। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने साधु के भेष में उनसे दान में उनका शीश ही मांग लिया। उसके बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक को कलयुग में स्वयं के नाम से पूजित होने का वरदान प्रदान किया। बर्बरीक ने श्री कृष्ण से युद्ध देखने की इच्छा व्यक्त की। तब श्री कृष्ण ने उसकी इच्छा से उस शीश को एक जगह रखवा दिया। वह जिधर भी, यानी बर्बरीक का वह सिर जिधर भी देखता, उधर की सेना का सफाया हो जाता। ऐसे में श्री कृष्ण ने उसके शीश को एक दूर के स्थान पर रखवा दिया, जो आज खाटू श्याम के नाम से जाना जाता है, जो राजस्थान के सीकर जिले में स्थित है। अब बात करते हैं मथुरा की। मथुरा है भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली। उत्तर प्रदेश में स्थित मथुरा नगरी भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली होने के कारण महाभारत की घटनाओं का प्रमुख केंद्र रही है। महाभारत काल में इस नगरी पर जरासंध ने कई बार आक्रमण किया। जिस स्थान पर कंस रहता था उस स्थान को कंस के किले के नाम से जाना जाता है। यह किला मथुरा में आज भी देखा जा सकता है। व्यास पोथी। व्यास पोथी बद्रीनाथ से तीन किलोमीटर की दूरी पर उत्तराखंड के माणा गांव में स्थित है, जहां महाभारत के रचनाकार महर्षि वेदव्यास जी की गुफा है। इसके समीप ही गणेश गुफा भी है। ऐसी मान्यता है कि इसी गुफा में व्यास जी ने महाभारत को मौखिक रूप से प्रस्तुत किया था और गणेश जी ने उसे लिखा था। राजगीर। बिहार के राजगीर में स्थित है कंस के ससुर जरासंध का अखाड़ा। मान्यता है कि इसी जगह पर भगवान श्री कृष्ण के संकेत पर भीम ने उसका वध किया था। महाभारत काल में राजगीर राजगृह के नाम से जाना जाता था। मनाली। मनाली मतलब मनु का घर। कहा जाता है कि जब सारा संसार प्रलय में डूबा हुआ था तो एक मनु ही जीवित बचे थे और मनाली आकर ही उन्होंने मनुष्य की पुनर्रचना की थी। कहते हैं कि कौरवों से अपना राज्य हारने के बाद भगवान श्री कृष्ण के कहने पर अर्जुन मनाली के पिरनी स्थान में तप करने के लिए चले गए थे। उस स्थान को अर्जुन गुफा के नाम से जाना जाता है और इसी स्थान पर भगवान शिव ने अर्जुन को पाशुपतास्त्र का वरदान दिया था। पुराना किला दिल्ली का। दिल्ली को महाभारत काल में इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता था।
दिल्ली में पुराना किला इस बात का ही saboot है। पुरातत्वविदों की माने तो एक बड़ा वर्ग ये कहता है कि पांडवों की राजधानी इसी स्थल पर रही होगी। पुराना किला दिल्ली में यमुना नदी के पास स्थित है, जिसे पांडवों ने बनवाया था। द्वारिका, ऐसा कहा जाता है कि महाभारत युद्ध के पश्चात द्वारिका पर अनजान शक्तियों ने हमला किया था, जिसके कारण वह नष्ट हो गई थी और कालांतर में समुद्र में डूब गई थी। द्वारिका महाभारत काल का प्रमुख केंद्र हुआ करती थी। ययाति ने संपूर्ण क्षेत्र, द्वारिका के संपूर्ण क्षेत्र में अपने पुत्र यदु को राजा बनाया था। इसलिए भगवान कृष्ण ने अपने 18 कुल के बंधु बांधवों को लेकर द्वारिका में बसने का निर्णय लिया था। फिर मिलते हैं ऐसी ही महत्वपूर्ण धार्मिक जानकारी के साथ। तब तक देखते रहिए janbhawana times. नमस्कार।